Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. ये सेवेंथ एपिसोड का एक्सप्लेनेशन होने वाला है SQUID GAME का और पहले सारे एपिसोड्स मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन करे हुए हैं तो उनका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में प्लेलिस्ट के थ्रू दे दूंगी तो आप उसको पहले देख लेना। छठा एपिसोड एंड हुआ था जहाँ हमने देखा था कि इनाम और अली दोनों मारे जा चुके हैं जब वो लोग गिहून और सांगू के अगेंस्ट खेल रहे होते हैं, जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि अली को कॉफिन में डाला गया है एक स्टाफ मेंबर के द्वारा और जहाँ पे बाकी सारे जो बचे हुए प्लेयर्स हैं उस गेम के जो लोग जीत गए हैं उन्हें वापस लेके आया गया है। यहाँ पे कमरे में सबसे पहले डियाक्सू आता है और उसको दिखाई देता है कि मिनियो वहाँ पे आराम से रेस्ट कर रही होती है कमरे में। वो यहाँ पे उसका मजाक उड़ाती है और ऐसा देख के लग रहा है कि वो अपने अंदर से बहुत खुश फील हो रही होती है कि उसको पिछला गेम नहीं खेलना पड़ा। यहाँ पे गेम का मेन एम होता है कि गेम जो है वो सबके लिए इक्वल होगा और यहाँ पे जब डॉक्टर खुद ही मारा गया था तो यहाँ पे कोई रीजन बनता ही नहीं था उसके खेलने का, क्योंकि उसका जो पार्टनर हो सकता था वो मर गया था और इसी वजह से मिनियो बच गई है। यहाँ देख के लग रहा है कि अब सिर्फ सत्रह लोग ही बाकी हैं। दूसरे कमरे में हमें यहाँ पे दिखाया जाता है कि ओवरसीयर को फोन आया है जहाँ पे उसको बताया जा रहा है कि वो लोग वीआईपी सारे वहाँ आने वाले हैं। कॉल होने के बाद जो ओवरसीयर है वो अपना गन बाहर निकालता है और जुनहो को यहाँ पे बाहर आने के लिए बोलने लगता है। यहाँ पे उसको इसलिए मालूम चल जाता है कि कोई उसके कमरे में है क्योंकि यहाँ पे जुनहो ने गलती से जो रिसीवर होता है फोन का वो उसका डायरेक्शन उसने ऑपोजिट साइड में रख दिया होता है, जिसमें ओवरसीयर जो होता है वो जनरली जिस डायरेक्शन में रखता है उसका उल्टा होता है, इसलिए यहाँ पे ओवरसीयर को मालूम चल जाता है कि वो उसके कमरे में कोई ना कोई है। जिसके बाद ओवरसीयर जाता है कमरे के अराउंड घूमते हुए गन हाथ में लेके देखने के लिए कि वहाँ पे कोई है क्या, जो उसको गारंटी होता है कि कोई ना कोई है। मगर इसके पहले कि जुनहो को वो पकड़ सके उसको दोबारा से कॉल आने लगता है। उसको यहाँ पे मालूम चलता है कि उसके जो स्टाफ है उसको एक डेड बॉडी मिला है आइलैंड के नॉर्थ साइड पे, जो वहाँ से वो निकल जाता है तो हम देख सकते हैं कि जुनहो जो छुपा हुआ था शेल्फ्स के पीछे से बाहर आता है। बाकी कमरे का हम देख पाते हैं कि सारे प्लेयर्स जो बैठे हुए हैं काफी ज्यादा यहाँ पे उदास लग रहे होते हैं क्योंकि उनके पिछले गेम में जिनसे वो बहुत ज्यादा क्लोज थे वो सारे मारे गए हैं उनकी ही वजह से। मगर सांगू जो यहाँ पे है वो गिहुन को बोलता है कि उसको ज्यादा इस बारे में नहीं सोचना चाहिए क्योंकि यहाँ पे वो इनाम से कुछ दिन पहले ही मिला था। यहाँ पे हमको ये भी मालूम चलता है कि उनमें से जो एक जो प्लेयर है वो यहाँ पे अपनी वाइफ के साथ आया था और दोनों यहाँ पे पिछले गेम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलने लग गए थे और इसकी वजह से उसकी जो वाइफ है वो मारी गई थी उसकी वजह से। यहाँ पे देख के लग रहा है कि वो सारी चीज से इतना ज्यादा उदास हो गया है कि वो सबको बोलने लग जाता है कि ये लोग आखिरी जो दो गेम है उनके अगेंस्ट वोट कर दें जिससे कि वो आखिरी दो गेम नहीं खेला जाए। सांगू यहाँ पे आके इस चीज को अपोज करने लगता है और आर्ग्यू करने लग जाता है कि जो उन्हें पैसे मिलने वाले हैं, जितने लोग वहाँ पे मारे गए हैं उनके लाइफ्स के वर्थ हैं वो।
इसलिए वो ये गेम खेलना नहीं बंद करेंगे। और आगे वो बोल देता है उस आदमी को गुस्से में कि अगर उस आदमी को इतना ही बुरा लग रहा है कि उसकी वाइफ उसकी वजह से मारी गई है तो उसको अपनी वाइफ की जगह मर जाना चाहिए था। इसके यहाँ पे स्टेटमेंट से हमें यहाँ पे मालूम चल जाता है कि सैंगो कितना ज्यादा रूथलेस हो जाता है और इसी वजह से हम ये भी देख पाते हैं कि उसका जो रूथलेसनेस थी हमने वहां पर भी देख ली थी जब उसने अली को ट्रिक करा था मरने के लिए। मगर यहाँ पे अब गिहुन को भी अंदर से रियलाइज होने लग जाता है कि उसका जो फ्रेंड है वो एक्चुअली में कितना ज्यादा ग्रीडी है। तब तक हमें ओवरसियर को भी दिखाया जाता है जो देखने जाता है उस डेड बॉडी को जिसको जुनहो ने सी में फेंक दिया था जब वो पहली बार आइलैंड पे आया था। उनको उसके पॉकेट में जुनहो की आईडी कार्ड मिल जाती है और वो लोग अज्यूम करने लगते हैं कि वो एक पुलिस ऑफिसर है। मगर यहाँ पे ओवरसियर का जो चेहरे का हालत है वो देख के लग रहा है कि उसने जैसे ही उस आईडी में फोटो देखी है और नाम पड़ा है उसके कुछ होश उड़ गए हैं। तभी उसको एकदम से फोन आता है कि सारे वीआईपीज वहाँ आइलैंड पे आ चुके हैं, जिसके बाद ओवरसियर तुरंत वहाँ से निकल जाता है अपने बॉस से मिलने के लिए जो वहाँ का मेन आदमी है और उसी आदमी ने पूरे सारे गेम्स को ऑर्गेनाइज भी करा है। यहाँ पे जो उसका बॉस होता है उसके पास एक गोल्डन एनिमल का मास्क होता है, बड़ा ही जूल्स लगा हुआ सुंदर सा, और उसको वो हटाता है उसके चेहरे से, जिसके बाद वो ओवरसियर को बोलता है कि वो जाके वीआईपीज को रिसीव करे उसकी जगह, क्योंकि वो नहीं चाहता कि वो जाके वीआईपीज को welcome करे। जिसके बाद वीआईपीज जो हमें मालूम चलता है वो लोग वो हैं जो कुछ काफी अमीर फॉरेनर्स हैं जो यहाँ पे बेट करते हैं लोगों के लाइफ्स पे, जैसे कि बेटिंग होती है हॉर्स रेस पे, वैसे ही वो लोग बेट करते हैं इस गेम पे एंटरटेनमेंट पर्पसेस के लिए ही बस। जिसके बाद ओवरसियर उनको यहाँ पे आके रिसीव करता है और अपने बॉस के जो ऑर्गेनाइजर है उसके बिहाफ पे उसको अपोलोजाइज भी करता है। जिसके बाद उन सबको लेके एक एक्सक्लूसिव से लाउंज में ले जाता है जहाँ पे सारे बैठ के अच्छे से उनको ट्रीटमेंट होती है, अच्छा अच्छा खाना मिलता है और वहां से बैठ के उन प्लेयर्स को गेम खेलते हुए वो देख सकते हैं। तब तक हमें उस कमरे का भी दिखाया जाता है कि उस रात कोई भी नहीं सोता क्योंकि सबको डर लग रहा होता है कि अगर वो सो गए तो वो मारे जाएंगे। तब तक हम यहाँ पे ये भी देख पाते हैं कि वो जो आदमी है जिसकी बीवी मर गई थी उसकी वजह से वो इतना ज्यादा गिल्ट में होता है और उसको बार बार सांगू की बोली हुई बात याद आ रही होती है कि उसको अपनी बीवी की जगह मर जाना चाहिए, कि यहाँ पे वो चादर लेके खुद को ही लटका के मार डालता है। वहाँ पे एक वीआईपी इस चीज को होते हुए देखता है और उसको देख के लग रहा है कि वो बहुत ज्यादा इस चीज से इरिटेट हो गया है क्योंकि उसने उस आदमी पे वन मिलियन डॉलर का बेट करा था। बाकी सारे यहाँ पे हंसने लगते हैं और यहाँ पे हमें मालूम चल जाता है कि लोगों को यहाँ पे दूसरों की जान की परवाह बिल्कुल भी नहीं है और पैसे उनके बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। तब तक हम यहाँ पे जुनो को भी देख पाते हैं जो एक वेटर को यहाँ गायब कर देता है जिसको अपॉइंट करा गया होता है सर्व करने के लिए वीआईपीज को, जिसके बाद वो उसके कपड़े पहन लेता है और अपने आप को डिस्गाइज कर लेता है वेटर के फॉर्म में और वहां से जाने से पहले वो उसको मार डालता है। जिसके बाद वो अपना सेलफोन भी निकालता है जिसमें रिकॉर्डिंग का ऐप ऑन करता है और अपने स्लीव में छुपा देता है जिससे कि सारी चीज वहाँ पे जो हो रही है उसको वो रिकॉर्ड कर सके। तब तक वापस कमरे का दिखाया जाता है जहाँ पे प्लेयर्स को उठाया जाता है अलार्म के थ्रू और एक कॉफिन को हम अंदर आते हुए देख पाते हैं। वो लोग सारे फाइनली देखते हैं उस आदमी को चादर से लटकता हुआ और इसके पहले कि वो लोग कॉम्प्रीहेंड कर सकें कि वहाँ क्या हो रहा है अगले गेम खेलने का अनाउंसमेंट हो जाता है।
तब तक वहाँ पे हमें वीआईपीज का लाउंज दिखाया जाता है, जहाँ पे वो लोग रेस्ट कर रहे होते हैं और वो जगह काफी खूबसूरती से बनाई गई होती है और काफी ज्यादा लाविश होती है। और वहाँ पे वो सारे प्लेयर्स को देख सकते हैं और डिसाइड कर रहे होते हैं कि किस पे वो लोग अगला बेट लगाने वाले हैं। जुन्हो वहाँ पे आता है और हमें देख के लग रहा है कि वहाँ पे एक वीआईपी है जिसकी यहाँ पे जो नजरें हैं बड़ी गंदी सी हैं। वो जुन्हो को अपने पास बुला के बिठाता है और उसको उसके आसपास ही रहने को बोलता है। तब तक हमें दिखाया जाता है कि सारे जो प्लेयर्स हैं उनको एक खाली सफेद कमरे में लाया गया है, मगर इस बार वहाँ पे सिक्सटीन मैनिक्विन्स होती हैं उनके सामने और उन सबने यहाँ पे एक एक वेस्ट पहना होता है जिनमें अलग अलग नंबर्स होते हैं। उनको बोला जाता है कि वो एक एक वेस्ट को चूज कर ले रैंडमली, जो भी उनका मन हो। ज्यादातर प्लेयर्स जाते हैं और बीच वाले नंबर्स को चूज करते हैं जिससे कि जो भी गेम होगा वो उनको पता चल जाएगा कि जो भी खेला जा रहा है वो क्या है। यहाँ पे देख के लग रहा है कि इसके पहले कि गिहुन यहाँ चूज कर सके कि उसका कौन सा चाहिए, वहाँ पे सिर्फ दो ही वेस्ट बचते हैं, एक पहला वाला और एक आखिरी वाला। पहले यहाँ पे सोचने लगता है गिहुन को अगर वो पहला वाला वेस्ट लेता है तो उसके पास उस गेम को खेलने के लिए काफी ज्यादा समय रहेगा, मगर उसके पास वहाँ पे एक आदमी आता है जो रिक्वेस्ट करता है कि पहला वाला वेस्ट जो है वो उसको दे दिया जाए। और यहाँ देख के लग रहा है कि गिहुन इस चीज के लिए मान भी गया है, तो वो जाके आखिरी वाला वेस्ट ले लेता है। जिसके बाद उन्हें लाया जाता है उस जगह पे जहाँ पे उन्हें वो गेम खेलना है। उनके सामने एक ब्रिज होता है जो ग्लासेस से बना हुआ होता है और उनका काम होता है उन्हें क्रॉस करने का। मगर देख के लग रहा है कि वहाँ पे जो ग्लासेस हैं वो दो अलग टाइप के हैं। एक वो वाला ग्लास है जिसपे अगर वो लोग आके स्टेप ऑन होते हैं तो वो नहीं टूटेगा, वेर जो दूसरे वाला ग्लास का टाइप है उस पर अगर वो लोग चढ़ते हैं तो वो एकदम से शैटर कर जाएगा उनके वेट से, और जब वो शैटर करेगा तो वो सीधे नीचे जाके गिरेंगे और मर जाएंगे। अभी यहाँ पे जिस आदमी ने नंबर वन वाला वेस्ट लिया होता है जिन्होंने से, उसको पहले जाना होता है और वो यहाँ पे समझ जाता है कि उसके जीतने के चांसेस बहुत ही ज्यादा कम हैं। वो अपना पहला स्टेप लेता है एक्सेप्ट करते हुए कि उसके फेट में क्या लिखा हुआ है और वो आगे बढ़ता है, मगर वो नहीं गिरता पहले बार में, मगर दूसरी बार में दूसरा स्टेप लेते ही वो गिर के मर जाता है। तभी हम यहाँ पे दूसरे आदमी को भी देख पाते हैं जो पहला वाला जंप तो लेता है जल्दी ही और उसके लिए वो ठीक होता है क्योंकि वो पहले वाले आदमी के स्टेप को फॉलो कर रहा होता है। जिसके बाद वो जल्दी जल्दी कुछ ग्लासेस को एकदम क्रॉस कर जाता है, मगर इवेंचुअली देख के लग रहा है कि वो भी गिर के मर गया है। थोड़ी देर के बाद बारी आती है प्रीस्ट की और उसको आगे बढ़ना होता है, मगर बढ़ने की जगह वहाँ देख के लग रहा है कि वो वहीं पे बैठ के प्रे करने लग गया है और ऐसा उसके करने की वजह से उसके पीछे जो लोग होते हैं उनको बहुत ज्यादा गुस्सा आने लग जाता है। तो उनके पीछे जस्ट जो आदमी होता है वो उसको वहाँ पे धक्का देने की कोशिश करने लगता है, मगर प्रीस्ट को हिलाने की जगह वो खुद ही गिर के मर जाता है। यहाँ पे प्रीस्ट थैंक यू बोलता है गॉड को कि उसने उसको बचा लिया है, मगर उसके पीछे वाला जो बंदा होता है वो उसको धक्का दे देता है। सांगू को देख के लग रहा है कि वो बहुत ज्यादा नर्वस है क्योंकि वो सारे लोग बहुत ज्यादा टाइम ले रहे हैं, तो देख के ये लगता है कि सांगू, जीहुन और सैबियक की जो बारी है वो बहुत ही ज्यादा मुश्किल से आएगी क्योंकि ऐसा ना हो कि समय खत्म हो जाए। तब तक डियाक्सू के आगे जो आदमी होता है वो गिर के मर जाता है और मालूम चलता है कि अब डियाक्सू सबसे आगे हो गया है। वो आगे बढ़ने से बहुत ज्यादा डर रहा होता है, तो उसके पीछे उसका एक जो टीम का बंदा हुआ करता था जिसको वो ऑर्डर करता था उसको वो बोलता है कि वो आगे जाए, मगर वो आदमी बोलता है कि यहाँ पे जीने और मरने की बात है इसलिए वो आगे नहीं बढ़ने वाला है उसके। तब तक हम देख पाते हैं कि जो वीआईपी है जिसको जुन्हो काफी ज्यादा पसंद आ गया है। वो उसको बोलता है कि वो उसके बगल में आके बैठ जाए, जिसके बाद वो जुन्हो से यहाँ पे फ्लर्ट करने लग जाता है और उसको बोलता है कि वो अपना मास्क उतारे। जुन्हो को यहाँ पे कंफर्म्ड होता है कि अगर वो अपना मास्क उतारेगा तो उसकी आइडेंटिटी रिवील हो जाएगी। तो उस आदमी को वो हल्का सा इशारा करता है कि वो दोनों प्राइवेट रूम में जाते हैं। उस आदमी को देख के लग रहा है कि वो गेम को एकदम ही इग्नोर करने लग गया है और वो जुन्हो के साथ निकल जाता है, जहाँ पे कमरे में जाके वो अपना रोब उतारता है और उसको लग रहा होता है कि हो सकता है जुन्हो उसके साथ कुछ करने वाला है, मगर उसका सारा कुछ उल्टा पड़ जाता है जब जुन्हो यहाँ पे उसकी तरफ गन पॉइंट कर देता है, जिसके बाद वो अपना रिकॉर्ड करने वाला फोन निकालता है और उस आदमी को गन पॉइंट पे पूछने लगता है सारी चीजें जो उस गेम के बारे में वो जान रहा है वो बोल दे। हमें यहाँ पे मालूम चलता है कि वो जो आदमी है एक्चुअली में वो थोड़ा अमीर अमेरिकन आदमी है, मिडिल एज का। तब तक वापस गेम में हम लोग आते हैं और हमें यहाँ मालूम चलता है कि मिन्यू ने यहाँ पे वो जो आदमी है डियाक्सू के पीछे उसको वो धक्का दे देती है और उसकी जगह ले लेती है, जिसके बाद यहाँ पे डियाक्सू और उसके बीच में काफी ज्यादा इंसल्टिंग बातें होने लग जाती हैं एक दूसरे को लेके। और इसके पहले कि वो वहाँ पे उसको क्रॉस करके आगे जाए वो उसको ही जोर से पकड़ लेती है उसे कमर से। और यहाँ पे मिनियो उसको यहाँ याद भी दिलाती है कि उसने यहाँ पे उसको धमकी दी थी कि अगर वो उसको यहाँ पे मार डालेगी अगर उसने उसको धोखा दिया तो। यहाँ पे ये सुन के डियाक्सू अपने आप को छुड़वाने की कोशिश करने लगता है, मगर देख के लग रहा है कि ऐसा नहीं होने वाला, क्योंकि वहाँ पे उतनी जगह ही नहीं होती उसके पास कि वो वहाँ से हिल सके। जिसके बाद मिनियो और डियाक्सू दोनों ही ग्लास से नीचे गिर जाते हैं, क्योंकि मिनियो यहाँ पे उसको पकड़ी हुई होती है और एक तरह से देख के लग रहा है कि जानबूझ के उसको लेके साथ में वो गिर गई है। अब यहाँ आखिरकार चार ही लोग बाकी रह जाते हैं, जिसमें साबिया, सांगवू, जिन्हुन और एक आदमी होता है जो अपने आप को बोलता है कि वो एक्चुअली में ग्लास मेकर है। तो वो यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर सकता है कि कौन सा ग्लास कैसा है, क्योंकि यहाँ पे उन ग्लासेस पर से लाइट कैसे रिफ्लेक्ट हो रही है उससे उसको ये डिफरेंस पता चल जाता है। वो आसानी से थोड़े से ग्लासेस को क्रॉस कर पाता है, मगर यहाँ देख के लग रहा है कि जो वीआईपीज है वो रियलाइज कर गए हैं कि वो ग्लासेस को देख देख के कूद रहा है, इसलिए यहाँ पे वो बोलते हैं कि लाइट्स को बंद कर दिया जाए। अब यहाँ पे वो जो आदमी है वो आखिरी ग्लास पे होता है, मगर अब जब लाइट बंद हो गई है तो वो बिल्कुल डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहा होता कि कौन सा टेम्पर्ड है और कौन सा नहीं। जब वो यहाँ पे ज्यादा समय लेने लगता है तो सांगवू आके उसको खुद ही ढकेल देता है। उस आदमी को ढकेलने की वजह से उसके सामने का जो कांच होता है वो टूट जाता है और सांगवू उसके बगल वाले पे स्टेप करके राउंड को क्लियर कर लेता है। साबियाक और जिन्हुन जो है वो भी सेम ऐसी चीज करते हैं और एकदम समय पे खत्म करते हैं अपना गेम। जिसके बाद वहाँ पे जो पैनल्स जितने बचे हुए होते हैं उनमें करंट डाला जाता है जिससे वो सारे शैटर हो जाते हैं। उन ग्लास के शैटर होने की वजह से वो तीनों जो प्लेयर्स अभी राउंड क्लियर किए थे उनको भी चोट लगती है। जिन्हुन और सांगवू को तो देख के लग रहा है कि उनको हल्की सी चोट लगी है, मगर साबियाक को देख के लग रहा है कि उसको काफी ज्यादा चोट आई है। तब तक यहाँ पे ओवरसियर एक स्टाफ मेंबर से पूछता है कि वो जाके देख के बताए कि वो वेटर और वीआईपी के बीच में चल क्या रहा है, क्योंकि उनको काफी ज्यादा टाइम हो गया है, मगर उनको दोनों ही नहीं मिलते। स्टाफ यहाँ पे आता है और बताता है कि एक ऑक्सीजन टैंक है वो भी मिसिंग है, जिससे मालूम लग रहा होता है कि जो इंट्रूडर है वो शायद लेके उसको भागा है। ओवरसियर यहाँ पे खुद ही बोट पे चढ़ता है और ढूंढने के लिए निकल जाता है उस इंट्रूडर को।
और ये वाला एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। अगर आपको इस एपिसोड का एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.